बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं खजूर के Laddu की दो रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी जो बहुत ही टेस्टी होते हैं और बहुत ही हेल्थी। ये एक Laddu आप दिन में खा लें तो आपकी सारी एनर्जी पूरी हो जाए, सारे दर्द भाग जाएं। चलें शुरू करते हैं। कम से कम 11 से 12 मैंने खजूरें ले ली हैं। अब इनके हम बीज निकाल लेंगे। इस Laddu को सब खा सकते हैं क्योंकि ये खजूर में बना हुआ है, इसमें हमने चीनी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है और ये बहुत ही हेल्थी है। तो आप ये लाज़म बना के रखें, बच्चों को दें, ख़ुद भी खाएं। और हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए हैं, एक तो हो गई ये खजूर, 1 tablespoon coconut oil, 1 tablespoon tahini, 1 bowl काजू और 2 टेबलस्पून हमें चाहिए कोकोनट, पिसा हुआ कोकोनट। चलें शुरू करते हैं। पहले डालेंगे काजू और इसे हम पीस लेंगे। बिल्कुल बारीक नहीं करना है, थोड़ा गदरा सा रहे इस तरह पीसना है। ये देखें कुछ इस तरह से होना चाहिए। अब इसमें हमने खजूरें डाल देनी है। पहले हम काजू इसलिए डाल रहे हैं कि खजूरें भी इसके साथ फिर आराम से हो जाएंगी। पहले जब आप खजूरें डालेंगे तो वो पीसने में प्रॉब्लम करेगा, इसलिए पहले काजू करें, बाद में खजूरें ऊपर से डालें। और अब इनको पीस लेंगे। ये देखें ये भी कुछ इस तरह से हो गया। अब इसमें हमने बाकी चीज़ें ऐड करनी है। कोकोनट ऑयल जो है वो ऐड करेंगे, साथ ही में इसके खोपरा ऐड करेंगे कोकोनट, और साथ ही में इसके तहीना ऐड करेंगे। अब इसे हम पीस लेंगे अच्छी तरह से। कुछ इस तरह से ये होना चाहिए। ये देखिए। चलें आएँ इसे बाउल में निकाल लेते हैं। अब इसके हम Laddu के शेप बना लेंगे। आपकी अपनी मर्ज़ी है, छोटे बनाएं बड़े बनाएं। मैं छोटे बना रही हूँ ताकि वो एक या दो बाइट में ख़त्म हो जाए और बच्चे भी शौक़ से ले लेंगे। जब छोटे देखेंगे बच्चे तो वो आराम से ले लेते हैं और खा लेते हैं, इसलिए मैं छोटे साइज़ बना रही हूँ। ये हमारा Laddu तैयार हो गया। इसी तरह हम बाकी भी तैयार कर देंगे।
अब बाउल में तिल लेंगे, वाइट तिल लेंगे और Laddu जो है वो इसमें ऐसे करके घुमा देंगे ताकि तिल इससे अच्छे से सारी जगह पे लग जाए, ताकि ये दिखने में भी खूबसूरत लगे। ये हमारे खजूर और काजू के Laddu बिल्कुल तैयार हो गए हैं। ये देखिए जितने खूबसूरत दिखने में लग रहे हैं उतने ही ज़बरदस्त खाने में हैं। चले आए दूसरे बनाते हैं। इसके लिए चाहिए है हमें खजूर, वही 11 से 12, और वॉलनट अखरोट, और यही खोपरा 3 से 4 चम्मच और 1 चम्मच कोकोनट ऑयल। चलें इसे शुरू करते हैं। पहले डालेंगे इसमें वॉलनट्स और इसे पीस लेंगे। गदरा गदरा पीसना है, ज़्यादा पतला नहीं करना। वॉलनट्स पिस गए हैं। अब इसमें हमने डालने हैं खजूर, इसे भी पीस लेंगे। ये देखें ये कुछ इस तरह से हो गया। अब इसमें हमने डालना है ऑयल, कोकोनट ऑयल और कोकोनट, पिसा हुआ कोकोनट, खोपरा, और हल्का सा नमक डालिएगा, पिंच ऑफ नमक डालिएगा, बिल्कुल हल्का सा। अब इसे भी हम पीस लेंगे। इसमें आपको चूल्हे की ज़रूरत नहीं है, आप खड़े खड़े इसे आराम से बना सकते हैं और बहुत टेस्टी होते हैं। इसे बना के रख लें और दिन में एक खाया करें, बच्चों को भी दिया करें, बड़ों को भी दिया करें, क्योंकि इसमें शुगर ऐड नहीं है, बहुत हेल्थी है और ताकत इससे बहुत आती है जिस्म में, दर्द आपके सारे दूर हो जाएंगे। ये देखें ये तैयार हो गया है, इसे निकाल लेते हैं। इसके भी Laddu तैयार कर लेंगे छोटे साइज़ के, और इन्हें भी तिल में उसी तरह से राउंड करेंगे ताकि तिल अच्छे से लग जाए। उम्मीद करती हूँ आपको ये दोनों रेसिपियाँ पसंद आई होंगी। चलें जी, दुआओं में याद रखिएगा और अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा, और हो सके तो लाइक और सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।